Hello everyone, welcome to mummy kitchen. तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं मटर पुलाव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम बनाना।
इसके लिए मैंने यहाँ पर एक ग्लास चावल लिए हैं, ये 250 ग्राम चावल हैं। इसको मैंने आधे घंटे तक भिगो कर रखा हुआ था और इसको अच्छी तरीके से वॉश कर लिया था।
यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखी है। अब हम इसमें एक चौथाई कप तेल का डालेंगे और तेल को गर्म होने देंगे।
तेल गर्म होते ही हम इसमें खड़े गरम मसाले डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो तेज पत्ते लिए हैं, एक टेबल स्पून जीरे का, और यहाँ पर मैंने तीन से चार काली मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जावित्री का फूल लिया है और दो से तीन लौंग। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें जीरा डालेंगे, तेज पत्ता डालेंगे और जो भी मसाले थे सारे मसाले को हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इसको डार्क ब्राउन होने देंगे। प्याज का कलर डार्क ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें फ्रेश एक कप मटर का डालेंगे। और यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर डालेंगे जो मैंने यहाँ पर चॉप्ड कर लिए हैं। दो से तीन मिनट हम यहाँ पर टमाटर को गला लेंगे और अब हम इसमें मसाले डालेंगे। यहाँ पर मैं नमक डाल रही हूँ, स्वाद अनुसार यहाँ पर नमक डालेंगे। एक टेबल स्पून सूखी धनिया का डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे। यहाँ पर मैंने छोटा चम्मच लाल मिर्च का डाला है, आपको जितना तीखा पसंद है उतना डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम हरी मिर्च डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो छोटी हरी मिर्च लिए हैं। यहाँ पर मैंने दो छोटी हरी मिर्च डाली हैं। देखिए अब टमाटर वगैरह सब अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसमें पानी डालेंगे। जितना हमने चावल लिया था उसका डबल हम इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक ग्लास चावल का लिया था, तो यहाँ पर हम इसका डबल पानी डालेंगे, यानी कि दो ग्लास पानी डालेंगे। अब हम इसको उबाल आने देंगे। देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें चावल डाल देंगे।
अब हम इसको ढककर कम फ्लेम में पकाने को रख देंगे। इसको हमें पूरा नहीं ढकना है, नहीं तो पानी बाहर आ जाएगा इसमें से। पानी सूख गया है। अब हम इसको एक बार घुमा लेते हैं। और अभी ये चावल पके नहीं हैं तो इसको हम थोड़ी देर और पकने के लिए रखते हैं। चावल जो हैं वो अच्छी तरीके से पक चुके हैं और हमारा मटर पुलाव बन के रेडी हो चुका है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और इसको आप भी ज़रूर ट्राई करें। Thank you.